Hello everyone, welcome to Made Easy 2.0 initiative. तो आपको लग रहा होगा सर ये 2.0 इनिशिएटिव में क्या अलग है, तो मैं आपको बताता हूं कि इस बार केवल टीचर्स ही नहीं, टीचर्स के साथ कंटेंट टीम, रिसर्च टीम, सब लोगों ने मिलकर बहुत मेहनत की और आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही स्पेशल जानकारी। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जॉब बॉक्स, तो जरूर कुछ ना कुछ हम जॉब के बारे में बताने वाले हैं आपको। तो देखिए ये कौन है, ये है हम, ये है आप, ये हैं हमारे भारत के वो बच्चे। हर साल लगभग 10 से 12 लाख बच्चे इंजीनियरिंग डिग्री लेकर कॉलेज से बाहर निकलते हैं, यूनिवर्सिटी से बाहर निकलते हैं। कोई आईआईटी से निकल रहा है, कोई एनआईटी से निकल रहा है, कोई स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज से निकल रहा है, कोई प्राइवेट कॉलेज से निकल रहा है, लेकिन सबका एक ही कॉमन उद्देश्य है और वो कॉमन उद्देश्य है कि सर क्या हमें जॉब मिल पाएगा। मार्केट में बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर जॉब नहीं है, हम क्यों पढ़ाई करें। तो देखिए नेगेटिव बात करने वाले लोग नेगेटिव ही बात करते रहेंगे, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो निरंतर प्रयास कर रहे हैं, तो क्या उनके लिए हमें जानकारी लेकर आने की जरूरत नहीं है? तो आज मैं वो इंफॉर्मेशन आपके लिए लेकर आया हूं कि कितनी vacancies हैं हमारे पास, कितने vacancies हैं जिनके लिए हम अगर मेहनत करें तो हमें नौकरी मिल सकती है। तो देखिए आपके सामने यहां पर 3311 vacancies हैं और आपको लग रहा होगा कि सर ये 3 महीने 6 महीने तक जोड़कर आपने वैकेंसी शो किया है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखिए प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है, हर एक चीज के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, पूरा पिटारा आपके सामने खोलेंगे। और ये जो vacancies है ना बेटा, ये केवल फरवरी 2024 का डेटा है, केवल फरवरी का, फरवरी तक का नहीं, फरवरी का डेटा है 3311 vacancies, यानी कि मार्च का जब इंफॉर्मेशन आएगा हम फिर आपके सामने आकर खड़े हो जाएंगे अलग वैकेंसी इंफॉर्मेशन के साथ। तो ये vacancies कहां कहां पर है, पेन पेपर लेकर बैठ जाइए, नोट कीजिए और इन सब का लिंक भी आपको मिलेगा। तो कहां मिलेगा ये जानकारी के लिए आप लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। देखिए सबसे पहले हम आते हैं Airport Authority of India, 487 post, junior executive, civil, electrical, EC, CS, IT. 487 post, Airport Authority of India, and they are hiring from GATE 24. So GATE 24 candidates, just gear up, the job is here in front of you. And then let's move on to Engineers India Limited. Yes, they are the firm which provide engineering consultancies, end-to-end consultancies, and we have got 43 posts from civil, mechanical and chemical. Now moving ahead to our next organization, that is ONGC, 29 post and they are hiring from GATE 23. तो गेट 2023 का सर पेपर हो चुका है, रिजल्ट भी आ चुका है, लेकिन नोटिफिकेशन भैया अब आया है, तो अब ये हायरिंग यहां से करने वाले हैं। तो 23 वाले बच्चे भैया गियर अप हो जाइए। अब देखिए यहां पर और भी है, NALCO है, NALCO का 277 पोस्ट है मैकेनिकल और केमिकल के लिए, और THDC Tehri Hydro Development Corporation Limited, civil, mechanical, electrical, EC and instrumentation, 100 post यहां पर दिख रहा है। ये तीनों जो आप देख रहे हैं ऑर्गेनाइजेशंस, ये गेट 23 से रिक्रूट कर रहे हैं। अब आगे यहां बढ़ते हैं हम RFCL की तरफ। 86 पोस्ट है, बहुत सारे बच्चे हैं टेक्स्ट करते रहते हैं, मैसेज करते हैं कि सर हमने एमटेक किया है, हमारे पास जॉब एक्सपीरियंस है, तो क्या हम इन सब जॉब्स के लिए एलिजिबल हैं क्या? देखिए, जो हमारा यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया शो किया जाता है ना, वो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, यानी कि अगर आप बीटेक हैं तो आप welcome है, और बीटेक से अगर आपने एमटेक भी किया है, पीएचडी भी किया है, तब भी आप इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये देखिए आरएफसीएल है, 86 पोस्ट है। यहाँ पर मैंने इसलिए आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दिया एक्सपीरियंस और एमटेक वगैरह का, क्योंकि यहाँ पर सीनियर मैनेजर का भी पोस्ट है। Otherwise management training, assistant manager के लिए जो फ्रेशर्स हैं वो भी welcome है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर CPCL Chennai petroleum corporation limited, यहाँ पर junior engineering assistant and engineer का इक्यासी पोस्ट है। बहुत सारे डिप्लोमा होल्डर्स भी हैं, उनको भी welcome किया जाता है apart from the graduates, technical graduates. आगे बढ़ते हैं, NTPC, one of the very very premier power sector department, and we have got deputy and assistant manager 130 post, civil mechanical PI। अब देखिए यहाँ पर हमने पीआई अलग से मेंशन किया है। बहुत सारे पीआई वाले बच्चे कहते हैं कि सर केवल एमटेक ही हो सकता है क्या पीआई से? ऐसा नहीं है। कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशंस पीआई को रिक्रूट करते हैं, ये देखिए NTPC, NTPC आप गेट के थ्रू भी रिक्रूट हो सकते हैं, अलग से भी इनके पास Vacancies हैं तो ये अलग से भी पेपर कंडक्ट करते हैं। तो भैया गेट का पेपर देने के बाद सो मत जाओ कि सर अब तो गेट का पेपर हो गया, अब तो जो होना है इसी रिजल्ट से होगा। नहीं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस अलग से भी पेपर कंडक्ट करते हैं और वो इंफॉर्मेशन यहाँ पर आपको दिख रहा है। 130 पोस्ट है बेटा, तैयार रहो, तैयार रहो। चलिए आगे बढ़ते हैं। CDAC, centre for development of advanced computing, तो कंप्यूटर साइंस वाले बच्चे जो AI, machine learning, data science ये सब पढ़कर तैयार बैठे हैं, उनके लिए प्रोजेक्ट इंजीनियर का 310 पोस्ट यहां पर आपको दिखाई दे रहा है, including electronic engineers as well. Now moving on to Balmer Lawrie, they manufacture end-to-end chemicals and the manufacturing setup and the facilities are there all in Chennai. तो यहाँ पर ज्यादा पोस्ट नहीं है, लेकिन हाँ इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है केमिकल और मैकेनिकल वालों के लिए। तो ये छह पोस्ट यहाँ पर है असिस्टेंट मैनेजर का। अब यहाँ पर देखिए डीआरडीओ का साइंटिफिक एनालिसिस ग्रुप है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर मुझे रिसर्च फील्ड में जाना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जूनियर रिसर्च फेलोशिप का तेरह पोस्ट है और ज्ञान को इंप्लीमेंट करने का मौका है, तभी तो विज्ञान में तब्दील होगा। तो बहुत सारे बच्चे हैं जो डीआरडीओ में ज्वाइन करना चाहते हैं और इनफैक्ट डीआरडीओ और इसरो आपको पता है कि अभी बहुत ज़्यादा खबरों में है और सरकार का भी बहुत ज़्यादा रुझान है और बहुत ज़्यादा हायरिंग भी यहाँ से हो रही है क्योंकि बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लगातार निकल रहे हैं डीआरडीओ और इसरो के थ्रू, है ना। तो तैयार रहिए। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर फैक्ट, फैक्ट में 78 पोस्ट है और इंडियन कोस्ट गार्ड में 70 पोस्ट हैं। आपको मैं बता दूं अभी रिसेंटली खबरों में है INS Jatayu commission at Lakshadweep. तो भैया ये जो डिफेंस की कैटेगरीज हैं इसमें इंडियन कोस्ट गार्ड में असिस्टेंट कमांडेंट का पोस्ट है 70 पोस्ट और ये सब टेक्निकल एंट्रीज हैं। आपको मैं अभी और भी दिखाता हूं। आर्मी में देखिए 379 पोस्ट हैं। आपको लग रहा होगा सर ये लेफ्टिनेंट और सब लेफ्टिनेंट का जो आप यहाँ पर पोस्ट दिखा रहे हैं ये हमारे लिए कैसे एप्लीकेबल है, हमारे लिए कैसे कनेक्टेड है। ये टेक्निकल कैडेट्स है, टेक्निकल एंट्रीज हैं और आपको इनफैक्ट ये पता ही होगा कि these are the organisations those use the recent cutting edge technologies. जी हाँ, और आप देखिए यहां पर आपको दिख रहा है lieutenant and sub lieutenant, but all those technical projects, all those technical work are being done by you engineers, right? And we have got 169 post in Indian Navy and 379 post in Indian Army. बहुत सारे तरीके हैं हायरिंग के। यूनिवर्सिटी एंट्रेंस स्कीम होती है, आप कॉलेज से डायरेक्टली वहां पर जाते हैं एसएसबी में, या अलग से पेपर भी होता है इसका। रिटर्न के बाद आप जाते हैं एसएसबी देने के लिए, वहां पर पिक्चर परसेप्शन टेस्ट होता है, वहां पर आपका जीडी होता है। तो थोड़ा पर्सनालिटी पे भी काम करना शुरू कर दीजिए, थोड़ा जो आपके आपके अंदर का जो फियर है उसको थोड़ा बाहर निकालिए, और इन सब एग्जामिनेशंस में आपको ये सब काम आने वाला है apart from your technical knowledge. आगे बढ़ते हैं यहां से एसबीआई। अब देखिए बैंकिंग सेक्टर आ गया है। बैंकिंग सेक्टर में जो पोस्ट है वो दिख रहा है आपको, असिस्टेंट मैनेजर का पोस्ट है। देखिए एसबीआई है, यूबीआई है, पीएनबी है, आपको दिख रहा है यहाँ पर कि अलग अलग यहाँ पर पोस्ट है। 77, 53, 10 पोस्ट है यहाँ पर। असिस्टेंट मैनेजर का यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि बैंकिंग सेक्टर में बहुत सारा इंजीनियरिंग और टेक्निकल वर्क होता है? तो वो कौन करेगा भैया? इंजीनियर्स ही तो करेंगे। Although engineers are very good at managing things, we all know how you guys cover up your syllabus and you know go for the examination and manage everything in your life. But at the same time, technical knowledge is also important and that you also know. तो इन बैंकिंग सेक्टर में भी इंजीनियर्स का देखिए अलग से पोस्ट है। यहाँ पर कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स की पोस्ट है 77। यहाँ पर स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है। देखिए अगर टेक्निकल एंट्रीज बहुत ज्यादा स्पेसिफिक नहीं होती तो यहाँ पर लिखा होता है मैकेनिकल, पीआई, इंस्ट्रूमेंटेशन, सब कुछ लिखा होता ना, लेकिन इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया है क्या, कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स। यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया है सिविल, इलेक्ट्रिकल, कंप्यूटर साइंस, यानी कि जब आप इंटरव्यू देने के लिए वहां पर जाएंगे तो इन सब जगहों से, यानी कि आपके सिलेबस में से जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो भी आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, अब यहां आगे बढ़ते हैं। BVFCL के 13 पोस्ट हैं और यहां पर मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और केमिकल वालों के लिए है। और oil, oil is carrying 22 post, C S M E N P E, right. तो बेटा अब तक हम लोग देख रहे थे महारत्ना, मिनीरत्ना, नवरत्ना में Job Vacancies कौन कौन सी हैं, डिफेंस सेक्टर और बैंकिंग सेक्टर। अब रुख मोड़ते हैं स्टेट गवर्नमेंट vacancies की तरफ। तो देखिए Rajasthan Public Service Commission में कुल मिला के 216 पोस्ट है प्रोग्रामर्स के लिए। तो यहाँ पर सी एस I T और इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चों को welcome किया जा रहा है। और पंजाब में दो कैटेगरी है बेटा, देखो एक है Punjab State Power Corporation Limited और दूसरा है Punjab Subordinate Services Selection Board. यहां पर सिविल इलेक्ट्रिकल के लिए 544 पोस्ट है और यहां पर सिविल इलेक्ट्रिकल के साथ साथ मैकेनिकल वालों को भी यहां पर स्वागत किया जा रहा है 103 पोस्ट के साथ। जो भी मैं बता रहा हूं उन सब का वैलिड प्रूफ आपके सामने मैं लेकर आऊंगा। तो देखिए यहां पर अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यहां पर किन किन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए क्या क्या परसेंटेज आपको चाहिए, कितनी vacancies है वो तो यहां पर मेंशन है ही। साथ ही साथ बहुत सारे बच्चों का ये क्वेरी होता है कि सर मेरे 60% हैं, कहां पर 65 की आवश्यकता है। तो देखिए यहां पर 65% दिखाई दे रहा है, 65% दिखाई दे रहा है कहां पर, EIL और दूसरा है NALCO.
EIL और NALCO के अलावा हर जगह आप देख सकते हैं लगभग 60% की ही आवश्यकता है। साथ ही साथ यहाँ पर एज लिमिट भी बताया जा रहा है और जैसे जो कैटेगरी वाले बच्चे हैं उनका जो है 5% का रिलैक्सेशन रहता है परसेंटेज में, ग्रेजुएट परसेंटेज में, और साथ ही साथ एज लिमिट में भी थोड़ा सा रिलैक्सेशन रहता है। और इसके अलावा मैं एक चीज़ और बता दूं भैया आपको कि कई बार क्या होता है, जैसे कि मैंने भी पर्सनली इसको ऑब्जर्व किया है कि नोटिफिकेशन डेट या कुछ vacancies कई बार बढ़ जाते हैं, कई बार घट जाते हैं। तो जो भी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उनका स्पेसिफिक वेबसाइट को भी एक बार गो थ्रू जरूर कर लें, ये मेरा आपके लिए सजेशन है। और अब मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि ये सारे इंफॉर्मेशन जो लिए गए हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट से ही लिए गए हैं और इसका डिटेल्ड अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे Made Easy की वेबसाइट से आपको मिल सकता है और टेलीग्राम ग्रुप से भी आपको मिल सकता है। तो इन सब चीज़ों में आप जुड़े रहिए। और दरअसल होता क्या है ना, देखिए कई बार हम लोग अपने व्यस्तता के कारण बच्चों को इंस्टेंटेनियस रिप्लाई नहीं कर पाते हैं, तो हम यही सजेशन देते हैं आपको कि आप जो है ना किसी एक व्यक्ति विशेष के ऊपर डिपेंडेंट मत रहिए, ये पूरा ऑर्गेनाइजेशन है, आप हमारे फैमिली के ही पार्ट है और यहाँ पर कनेक्टेड रहने का ये सारा तरीका है। आप यूट्यूब, टेलीग्राम और अलग-अलग तरीके से आप कनेक्टेड रह सकते हैं ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन जो हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं वो उसी वक्त आपके साथ शेयर हो जाए। आपको थोड़ा सा प्रोएक्टिव रहने की जरूरत है और इन सब चैनल्स में कनेक्टेड रहने की जरूरत है। तो ये थी आज की इंफॉर्मेशन Made Easy 2.0 इनिशिएटिव के अकॉर्डिंग। Thank you very much. जय हिंद।